टोबी आखिर है क्या? ये एक मूवी है सचमुच में? बिल्कुल भी नहीं, ये एक बहुत बड़ा मैजिक है। राज बी शेट्टी ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि उनका style class of its own magic of Indian cinema. देखो, I would like to say that those who have watched this movie is very lucky and those who won't be able to see it's bad luck for you guys. Toby एक कन्नड़ा लैंग्वेज की एक्शन ड्रामा फिल्म है जिसे राज बी शेट्टी ने लिखा है। इसका टाइटल कैरेक्टर एक आठ पेज की छोटी कहानी टी के दयानंद के आधार पर है। राज बी शेट्टी ने कहानी के कैरेक्टर की कुछ ट्रेट्स को और उनकी विशेषताओं को बरकरार रखते हुए फिल्म के लिए एक नया स्क्रीन प्ले लिखा। फिल्म की कहानी उत्तर कर्नाटका के कुमता क्षेत्र पर आधारित है। हिब्रू में टोबिया का अर्थ है ईश्वर अच्छा है। तो क्या राज बी शेट्टी द्वारा नायक टोबिया उर्फ टोबी की भूमिका वाली फिल्म का जो शीर्षक है वो फिल्म उसके ही अनुसार है? क्या ये फिल्म अच्छी है? तो खैर आइए बताते हैं आपको इस वीडियो में। इतने सालों तक राज शेट्टी ने जोर देकर कहा है कि वो पहले लेखक हैं, इसके बाद वो निर्देशक और फिर जाकर अभिनेता। लेकिन टोबी के साथ Raj proves his right up there as a performer. Garuda Gamana Vrishabha Vahana 2021 में शिव के रूप में उन्होंने जो अभिनय किया है उससे छुटकारा पाना बहुत ही मुश्किल था उनके लिए, लेकिन टोबी के रूप में राज आपको गूंगे बने एक लड़के के कैरेक्टर को सिनेमा हॉल में देखने के लिए मजबूर कर देंगे जो एक शक्ति के साथ बड़ा होता है। यह फिल्म इस बारे में है कि समाज उसके साथ कैसा व्यवहार करता है और फिर उसके साथ क्या होता है। देखो, टोबी फिल्म को किसी भी कैटेगरी में फिट करना बहुत ही डिफिकल्ट है। ये एक एक्शन फिल्म बिल्कुल नहीं है, ये एक रहस्य भी नहीं है, ये एक पारिवारिक नाटक भी नहीं है, ये पौराणिक कथा भी नहीं है, लेकिन ये सभी का एक मिक्सचर है। सभी इसमें एक एक नींव रखते हैं जो प्रेम के कार्य से शुरू होता है। क्या टोबी शैतान है जैसा कि पुजारी कहता है? क्या वो कुछ लोगों के लिए देवदूत है और दूसरों के लिए शैतान है? ये सब बात निर्भर करती है कि उससे कौन मिलता है। इस फिल्म में टोबी एक इंस्पेक्टर के साथ एक पुलिस स्टेशन में अपने पद का कार्यभार संभालता है जिसका क्षेत्राधिकार जो है बहुत ही सीमित है और चोरी और लापता होने के मामले अक्सर वहां पे रिपोर्ट किए जाते हैं। One day Toby Raj B Shetty is found missing for few days and that case strive very hard. और उसकी गोद ली हुई बेटी जेनी चैत्रा आचार अपने पिता को ना ढूंढ पाने के कारण पुलिस के खिलाफ गुस्से में दिखाई देती है। कहानी उस पुलिस अधिकारी के साथ आगे बढ़ती है जो टोबी को और उसके पास्ट के बारे में जानने को लेकर बहुत ही एक्साइटेड है। इस बीच जब रिवॉल्वर से गोली चलाई जाती है तो उस साउंड को लेकर उसकी अपनी एक चिंता होती है, जिससे इस फिल्म की स्पीड तय होती है कि अगले ढाई घंटे में क्या होने वाला है। पुलिस अधिकारी उन सभी लोगों से टोबी के बारे में पूछताछ करता है जो उस लापता व्यक्ति के करीब रहते हैं और जो लोग लापता हो जाते हैं वे कभी नहीं मिल पाते हैं। हमें जल्दी पता चल जाता है कि टोबी एक अनाथ है और बोल नहीं सकता। चर्च के फादर ने ही उसका नाम टोबी रखा। यहां तक कि उसकी बेटी जेनी भी वास्तव में एक अनाथ थी जिसे टोबी ने पाला था। और फिर आनंदना दीपक शेट्टी नाम का एक दूसरा व्यक्ति है जो इस मूवी में विलन का कैरेक्टर प्ले कर रहा है। So now let's find out the Toby and explore the essence of Raj B Shetty while experience the another thrill of a different kind in Kannada movie. देखो, इसमें कोई भी दो राय नहीं है कि टोबी स्क्रीन पे आने से लेकर क्लाइमैक्स तक राज बी शेट्टी के शानदार प्रदर्शन जो किया है वो देखने लायक है। अभिनेता कहीं भी लड़खड़ाता हुआ नजर नहीं आता है और एक ऐसे व्यक्ति के रूप में अपने एक्टिंग स्किल से आपको बांधे रखता है पूरी मूवी में, जो निर्दोष है और साथ ही एक गूंगा लेकिन क्रूर जंगली। गूंगे का किरदार निभाते हुए भी वो अपनी आंखों से, हाव भाव से बहुत कुछ व्यक्त करते हैं। एक तरह से वो टोबी अपने कैरेक्टर को कई रंगों में जीता है, एक अनाथ पिता, प्रेमी, वफादार और निर्दयी हत्यारे के रूप में। बाकी कलाकारों की बात करें तो लगभग सभी ने बेहतरीन काम किया है और अपनी अच्छी खासी भूमिका निभाई है इस मूवी में, लेकिन जेनी के रूप में चेत्रा ने सबसे प्रभावशाली इंपैक्ट छोड़ा है। एक बेटी के रूप में यही कारण है कि टोबी को अपने पैनिक कैरेक्टर के बीच कुछ खुशी मिलती है, जिसका यूज आनंदा अपने हिडन गोल्स को पूरा करने के लिए यूज करता है। सेक्स वर्कर सावित्री के रूप में संयुक्ता होरनाड को टोबी की मासूमियत में सेटिस्फैक्शन मिलता है। देखो, अब इसके निगेटिव पॉइंट्स की बात करें तो एक अच्छी कहानी और शानदार प्रदर्शन के अलावा Toby falls short of brilliance of its pace. Movie की स्पीड स्पीड ब्रेकर का काम करती है, जिससे आपका फन थोड़ा स्पॉइल होता हुआ नजर आएगा। मूवी का फर्स्ट हाफ उन लोगों के माध्यम से यह जानने के बारे में है कि टोबी कौन है और उसका अतीत क्या है, जिन्होंने उसके जीवन में बदलाव लाया and served a purpose in his life. Second half तब होता है जब चीजें बहुत ही सीरियस हो जाती है और एक भयावह रूप लेती है और अधिक से अधिक लोग लापता हो जाते हैं और इसके पीछे का कारण भी तभी सामने आता है। ये मूवी का वो एंड है जिसके लिए पूरी मूवी लिखी गई है और एक फोर्स से क्लाइमैक्स तक पहुंचाती है, but you need to have patience to arrive at this point. देखो, कहानी से अधिक टोबी में राज बी शेट्टी और अन्य कलाकारों द्वारा जो परफॉर्मेंस दी गई है उसे देखने के लिए वो आपको मजबूर करता है, but make sure you do not have anxiety issues of any kind and have some patience to wait for the powerful moments to arrive and leave you speechless in the end. तो finally God is good, so is the movie. तो इस वीडियो में बस इतना ही and this is a must watch a classic piece from the Kannada industry. So जाके देखो और एंजॉय करो इस मूवी को। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में जल्द ही। Till then do take care of yourself, bye bye.